मुश्किलों का कुछ इस कदर सामना करो ताकि जीते तो भी इतिहास बन जाए और हारे तो भी इतिहास बन जाए। Hello and good morning everyone, आप सभी लोगों का स्वागत है बहुत ही बेहतरीन सुबह में। और आज है 11 मई और आप लोगों के लिए मैं लेके आया हूं बहुत ही बेहतरीन एमसीक्यू जो कि आपके आने वाले एग्जाम में जरूर रिलेट करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज के हम लोग एमसीक्यू 11 मई के। तो डेली मॉर्निंग पोस्ट में आप सभी लोगों का स्वागत है। सबसे पहले हम लोग अंतर्राष्ट्रीय और राष्ट्रीय खबरों पर नजर डालते हैं। छह साल से कोरोना वायरस के जरिए तीसरे विश्व युद्ध की तैयारी कर रहा था चीन। ये जो है डॉक्यूमेंट्स हाथ लगे थे चाइना के और ऑस्ट्रेलिया के मीडिया ने भी इसे कवर किया है कि तीसरे विश्व युद्ध की तैयारी चल रही थी। देखिए, अगर तीसरा विश्व युद्ध होता है तो ये बात तो तय है कि जैविक हथियारों का बायो वेपन्स जो है वो उसमें यूज किए जाएंगे। तो हो सकता है कहीं ना कहीं चीन जो है ऐसे बायो वेपन को बनाने में कामयाब रहे। भारत को उकसाने को भूटान की सीमा में घुसकर चौकियां बना रहा है चीन। ये बात तो तय है कि जब भी कोई न्यूज आती है तो चीन वहां पर कूद पड़ता है। तो भूटान के अंदर वो अपनी चौकियां बना रहा है ताकि भारत जो है इसे बौखलाए और कोई ना कोई कदम जो है वो भारत उठाए। और इसी बात का चीन जो है वो इंतजार कर रहा है और कोई ना कोई अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर वो ऐसी प्रतिक्रिया दे जिससे भारत की छवि खराब हो जाए। नेपाल और पाकिस्तान में कोरोना संक्रमण बेकाबू, ऑस्ट्रेलिया ने बॉर्डर किए सील। यहां पर आप लोग देख सकते हैं केपी शर्मा ओली और इमरान खान के बीच में चाइना के प्रधानमंत्री हैं, दोनों को कठपुतली बना रखा है चाइना के प्रधानमंत्री शी जिनपिंग ने। तो नेपाल के अंदर कोरोना संक्रमण जो है वो अभी बेकाबू है। केपी शर्मा ओली अपनी सरकार को बचाने के लिए लगे हुए हैं। अविश्वास प्रस्ताव जो है, नो कॉन्फिडेंस मोशन जो है वो भी यहां से पारित हो चुका है। चीन ने दिया पाक को झटका, अब नहीं देना चाहता है ऋण। देखिए, इकोनॉमिक कॉरिडोर जो है, चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर, वहां पर एक रेल लाइन जो है उसका निर्माण हो रहा था, लेकिन चीन ने अपने कदम जो है वो पीछे हटा लिए और ये कहा कि अब वो ऋण जो है वो पाकिस्तान को नहीं देगा, क्योंकि पाकिस्तान के हालात देखते हुए चीन को ये नहीं लगता कि पाकिस्तान जो है वो उसको पूरा रिटर्न दे पाएगा। आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं कि चीन आजाद हुआ था दो हज़ार उनचास के अंदर, सॉरी उन्नीस सौ उनचास के अंदर, और दो हज़ार उनचास तक उसका टारगेट है कि वो बो, बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव जो है उसको कंप्लीट करे, ताकि एशिया और अफ्रीका जैसे देशों को वो रेल मार्ग से और सड़क मार्ग से जोड़ सके। अरब सागर में अमेरिका ने पकड़ा हथियारों से भरा जहाज। ये जहाज जो था ये यमन का जहाज था जिसमें अत्याधुनिक हथियार यानी कि मॉडर्न वेपन्स जो थे वो ले जाए जा रहे थे। अमेरिका ने इसे अरब सागर के अंदर पकड़ लिया। फाइव स्टार रेटिंग प्राप्त करने वाला पहला भारतीय विश्वविद्यालय बना कलिंग इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी।
क्यूएस यूनिवर्सिटी की रेटिंग अभी रिलीज हुई है और भारतीय संस्थानों के अंदर पहले स्थान पर आईआईटी बॉम्बे ने जगह बनाई है, जबकि विश्व स्तर पर एमआईटी ने अपनी जगह बनाई। लेकिन फाइव स्टार रेटिंग जो है उसको प्राप्त करने वाला भारतीय विश्वविद्यालय कलिंग इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी जो कि उड़ीसा के अंदर स्थित है, उसने प्राप्त किया है। आजाद हिंद फौज के सिपाही ललती राम का निधन, 100 वर्ष की उम्र में इनका निधन हुआ है, जो कि आजाद हिंद फौज से संबंध रखते हैं। इनके आ, सीने पर आप लोग मेडल देख सकते हैं कि बहुत ही बेहतरीन इन्होंने काम किया होगा, जिससे इनको काफ़ी सारे मेडल जो हैं वो हासिल भी हुए थे। चलिए अगली खबर हम लोग देखते हैं। काली फंगस के मरीजों के लिए अस्पतालों में विशेष वार्ड जो है वो बनाए जाएंगे। इससे ये खबर आ रही है कि कई लोग अपनी आंख जो है वो भी इससे गंवा रहे हैं। ये एक दुर्लभ बीमारी है जिससे त्वचा के साथ साथ फेफड़े और मस्तिष्क जो है वो भी प्रभावित होते हैं। तो आप लोग याद रखना, ब्लैक फंगस का नाम इसे क्या कहा जाता है, म्यूकोरमाइकोसिस भी इसे कहा जाता है। जीएसटी हटाए तो वैक्सीन हो जाएगी महंगी, निर्मला सीतारमन ने बयान दिया है। देखिए, विपक्ष जो सरकार है कांग्रेस की, उसमें राहुल गांधी ने अभी हाल ही में ये कहा था कि जीएसटी पर जीएसटी जो है वो हटाया जाना चाहिए वैक्सीन से, क्योंकि महामारी से अभी अपना देश जूझ रहा है। लेकिन निर्मला सीतारमन ने ये कहा है कि यदि जीएसटी हटा दिया गया तो कहीं ना कहीं इनपुट्स का नुकसान होगा कंपनियों को, जिससे वो वैक्सीन की दरें जो है वो बढ़ जाएगी और इसका सीधा भार जो है वो उपभोक्ता के ऊपर आएगा। निर्मला सीतारमन भारत की पहली वित्त मंत्री हैं और काफी अच्छा ये मस्तिष्क रखती हैं वित्त मंत्रालय के संबंध में। दिल्ली के चिड़ियाघर में सात साल के शेर की मौत, तो अभी रिसेंटली जो है ये शेर की मौत हुई और उसके बाद में कोविड की इसकी जांच भी कराई गई, आरटीपीसीआर टेक्निक से जांच कराई गई और कोविड की रिपोर्ट जो है वो पॉजिटिव आई। तो कोविड से शेर की मौत दिल्ली के चिड़ियाघर के अंदर हुई है। तो Study Glows आप लोगों के लिए लेके आता है बहुत ही बेहतरीन current affair, knowledge is power, ये हमारी टैगलाइन है। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करना और शेयर करना ना भूलिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज के करंट अफेयर। पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, किस देश के प्रधानमंत्री ने 10 मई को प्रतिनिधि सभा में विश्वास मत खो दिया? तो आप लोग याद रखना, नेपाल के केपी शर्मा ओली जो हैं, केपी शर्मा ओली, इन्होंने विश्वास मत खो दिया, क्योंकि केवल 93 जो है सपोर्टर वो इनके पक्ष में आए। इनको अपना जो विश्वास मत है वो राष्ट्रपति के सामने रखना था। और विद्या देवी भंडारी, विद्या देवी भंडारी जो हैं वो नेपाल की पहली महिला राष्ट्रपति भी हैं। मैं आप लोगों के लिए बचा बता दूं कि केपी शर्मा ओली की जो पार्टी है, इस पार्टी से अपना जो पूरा समर्थन है वो वापस ले लिया था पुष्प दहल प्रचंड ने, जिसके कारण शर्मा की जो सरकार है वो संकट में आ गई थी। हम लोग बात करें श्रीलंका की, तो श्रीलंका की जो राजधानी है वो है जयवर्धनेपुरी कोटे। और भारत का यदि पूछे कि भारत का श्रीलंका के अंदर कौन सा पोर्ट है, वो आप लोग याद रखना, वो है ट्रिंकोमाली, ट्रिंकोमाली। जबकि चाइना ने श्रीलंका के अंदर जो पोर्ट बनाया है वो कौन सा है, वो है हम्बनटोटा। कौन सा है? वो है हम्बनटोटा। मालदीव की राजधानी है माले। और अभी रिसेंटली आपको पता होगा कि चाइना का एक जो अंतरिक्ष, अंतरिक्ष से एक उनका मलबा जो है वो आके गिरा था पृथ्वी के ऊपर, और उसने मालदीव के पश्चिमी, पश्चिमी हिस्से पर वो आकर गिरा। कहीं भी जानमाल की इसमें कोई भी हानि नहीं हुई। I S, I I S यानी कि अंतर्राष्ट्रीय स्पेस स्टेशन जो है उसके लिए कहीं ना कहीं वो एक छोटा सा उपकरण भेज रहा था। इसका नाम जो था वो था लॉन्ग मार्च फाइव बी। आप लोग याद रखना, इसका नाम था long march, long march five B, जिसके, जिसका मलबा जो है वो मालदीव के पश्चिमी क्षेत्र में आकर गिरा है। मलेशिया की राजधानी कुआलालंपुर है। आप लोग ये फैक्ट जो है वो जरूर से याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। किस राज्य में वर्षा जल की कटाई के लिए, या हम लोग कहें कि वर्षा जल जो है उसको बचाए रखने के लिए वन तालाब का निर्माण किया गया है, तो आप लोग याद रखना हिमाचल प्रदेश के द्वारा ये निर्माण किया गया है ताकि भूमि के अंदर जल स्तर जो है उसको बढ़ाया जा सके। इसलिए वर्षा जल जो है यानी कि रेन वाटर हार्वेस्टिंग यहाँ पे अपनाई गई है। तो हम लोग बात करें यदि उत्तराखंड की, तो उत्तराखंड का निर्माण जो है वो 9 नवंबर सन 2000 को हुआ था, यूपी से अलग करके। मेघालय के अंदर रिसेंटली आपको पता होगा कि डायनासोर के अभी हाल ही के अंदर वहां पर अवशेष पाए गए थे। एक ऐसा डायनासोर था जिसकी गर्दन तो छोटी है लेकिन गर्दन की अपेक्षा उसका शरीर जो है वो काफी बड़ा है। मेघालय के अंदर गारो, खासी और जयंतिया की पहाड़ियां पाई जाती हैं। ये जो है वो कॉनिकल शेप के अंदर है, ये जो है वो कॉनिकल शेप के अंदर है, जिससे बंगाल की खाड़ी की मानसून की शाखा जब इन कॉनिकल शेप की पहाड़ियों के बीच में आती है तो यहाँ पर सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान मौसिनराम, सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान मौसिनराम जो है वो बन जाता है। चलिए बात करें हम लोग हिमाचल प्रदेश की, तो हिमाचल प्रदेश की दो राजधानियां हैं, आप लोग याद रखना, एक तो है शिमला और एक है धर्मशाला। ये धर्मशाला जगह वही है जहां पर 1958 के अंदर, 1958 के अंदर दलाई लामा ने आकर शरण ली थी। दस हजार बौद्ध भिक्षुओं के साथ में दलाई लामा ने धर्मशाला के अंदर आकर शरण ली थी जब चीन ने तिब्बत पर अधिकार कर लिया था। अच्छा, दलाई लामा जो है वो एक पद है, दलाई लामा एक पद है। दलाई लामा से नीचे जो पद होता है वो होता है पंचन लामा का। पंचन लामा का। आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं कि अमेरिका जो है उसकी संसद में रिसेंटली एक विधेयक बिल जो है वो पारित किया गया था कि चीन ने जिस पंचन लामा को अरेस्ट कर रखा है, किडनैप कर रखा है, वो जल्दी ही उस पंचन लामा को रिलीज करे, जो कि आगे जाके क्या बनेगा, अगला दलाई लामा बनेगा। तो चलिए बढ़ते हैं हम लोग आगे। माउंट एवरेस्ट पर कोविड नाइनटीन सेपरेशन लाइन बनाने की योजना किस राष्ट्र की है? तो वो राष्ट्र कौन सा है? चाइना जो है वो ये सेपरेशन लाइन बनाएगा। इसके पीछे दो कारण बताए जा रहे हैं। पहला, पहला तो है सीधा सीधा कोविड, कोविड नाइन्टीन के चलते, क्योंकि नेपाल से कई बेस से जो यात्री चढ़ते हैं माउंट एवरेस्ट के ऊपर, वो हो सकता है कि दूसरों को कोरोना संक्रमित कर दे। और दूसरा बताया जा रहा है कि जो नेपाल की तरफ से यात्री चढ़ते हैं वो चीन के यात्रियों के साथ में मिक्स हो जाते हैं, ठीक है। इसीलिए ये सेपरेशन लाइन जो है वो बनाने की घोषणा किसने की है? चाइना ने की है। देखिए माउंट एवरेस्ट जो है इसकी ऊंचाई eight eight six eight, eight eight six eight metre जो है ये माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई है। भारत भी इसे ही मानता है। तो माउंट एवरेस्ट पे चढ़ने के लिए एक दक्षिणी छोर जो है वो तो है नेपाल की ओर, जबकि उत्तरी छोर जो है वो किसकी ओर है? चीन की ओर है। तो ये 8868 मीटर जो ऊंचाई है ये लगातार बढ़ रही है, क्योंकि माउंट एवरेस्ट जो है वो एक फोल्डेड माउंट है और अपनी यूथ पोजीशन के अंदर है। चलिए बढ़ते हम लोग आगे। तो ये सेपरेशन लाइन जो है वो किसके द्वारा विकसित की जा रही है, बनाई जा रही है? चाइना के द्वारा बनाई जा रही है। चाइना की थर्टी एट, थर्टी एट पीपल जो हैं, एक मेंबर की टीम वहां पर पहुंचेगी और फिर उस पर लाइन ड्रॉ करेगी। तो चाइना जो है वो कुछ भी कर सकता है। ये माउंट एवरेस्ट के ऊपर सेपरेशन लाइन बना सकता है, ये भूटान के अंदर आके भारत को परेशान कर सकता है, ये गलवान घाटी के अंदर भारत को आके परेशान कर सकता है। लेकिन फिर भी ये चीन जो है वो कोरोना को फैलाने के लिए अपने आप को जिम्मेदार नहीं मान रहा है। तो चलिए बढ़ते हम लोग आगे। फोर्थ क्वेश्चन देखते हैं। नवीनतम रिपोर्ट के अनुसार किस राष्ट्र के ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन संयुक्त विकसित देशों से अधिक है? तो यहाँ पे पूछा जा रहा है कि वो कौन सा देश है जो कि कई देशों को मिलाकर अकेला ग्रीन हाउस गैसेस का एमिशन करता है, तो वो देश है चाइना। तो ये रिपोर्ट सामने आई है कि अकेला चीन जो है वो सैंतीस देशों के बराबर ग्रीन हाउस गैसेस जो है वो उनको रिलीज करता है। देखिए दो देश होते हैं, एक तो हम लोग कहते हैं विकसित देश और एक कहते हैं विकासशील देश, मतलब डेवलपिंग नेशंस और डेवलप्ड नेशन।
तो डेवलपिंग जो नेशंस हैं वो डेवलप्ड नेशंस के ऊपर ये आरोप लगाते हैं कि आपने अपना विकास करने के लिए जो CO2 है उसको काफ़ी मात्रा में रिलीज़ किया, लेकिन अब बारी जो है वो हमारी डेवलपिंग नेशंस की आ रही है और जैसे ही हम लोग CO2 release करने लगते हैं इंडस्ट्रियलाइजेशन के लिए तो आप हमारे ऊपर सैंक्शंस लगा देते हैं। तो ग्रीन हाउस गैसेज जो हैं वो सर्वाधिक रिलीज़ की जाती हैं किसके द्वारा? चाइना के द्वारा, और उसमें CO2 की मात्रा जो है वो सबसे ज़्यादा होती है। अभी रिसेंटली आपको मैंने पढ़ाया था कि मीथेन जो है इसका प्रतिशत कितना है, लगभग 10% जो है वो ग्रीन हाउस गैसेस का इसमें माना जाता है। तो ये ग्रीन हाउस इफेक्ट होता क्या है ये भी समझ लीजिए कि जैसे मान लीजिए कि ये हमारी अर्थ है और इसके ऊपर है ये सन, तो सन से जो रेज है वो अर्थ के ऊपर आती है और अर्थ के चारों तरफ एक एटमॉस्फेयर जो है वो पाया जाता है। तो सन से जैसे ही ये रेज टकराती हैं तो रेज टकराने के बाद ये वापस से लौटती हैं, लेकिन मान लीजिए कि CO2 की परत जो है वो इसके ऊपर बनी हुई है अर्थ के ऊपर, तो फिर सूर्य की किरणें वापस लौट नहीं पाती हैं, जिससे पृथ्वी का जो तापमान है वो बढ़ने लगता है। तापमान बढ़ेगा तो ग्लेशियर्स पिघलेंगे, ग्लेशियर पिघलेंगे तो समुद्री जल स्तर जो है वो ऊपर आएगा और कई द्वीप जो है वो डूब जाते हैं। जैसे इसका रिसेंटली एग्जाम्पल है कि इंडोनेशिया की राजधानी जो है जकार्ता वो भी डूबने लगी थी, इसलिए इंडोनेशिया ने डिसाइड किया था कि हम अपनी राजधानी बदलकर कालीमंतान जो है वो कर देंगे। चलिए बढ़ते हम लोग आगे। अप्रैल के लिए ICC men's player of the month किसे नामित किया गया? तो आप लोग याद रखना पाकिस्तान के ये कैप्टन हैं बाबर आजम जो हैं, इनको नामित किया गया है। लेकिन इनके साथ में ही एक वुमेन क्रिकेटर हैं, उनको भी नामित किया गया, वो ऑस्ट्रेलिया की हैं, इनका नाम है एलिसा एलिसा हीली जो हैं ये इनका नाम है, जो कि इनके साथ में ICC women's player of the month घोषित की गई थी। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं हम लोग आगे। सिक्स क्वेश्चन है, 17 करोड़ कोविड वैक्सीन की खुराक देने वाला देश का, यानी कि कौन सा देश जो है वो सबसे आ, सबसे फास्ट इसने किया है, तो वो आप लोग याद रखना इंडिया जो है इसने 114 दिनों के अंदर ही 17 करोड़ लोगों को वैक्सीनाइज किया है, जबकि अमेरिका ने 116 दिन लिए थे, चाइना ने 115 दिन लिए थे, लेकिन भारत ने एक दिन की बढ़त के साथ में यह विश्व रिकॉर्ड बनाया है। चाइना की अभी आपको पता होगा कि सीनोफार्म जो है उस वैक्सीन को अलाउ किया गया था चाइना के अंदर। यूएस के अंदर मॉडर्ना वैक्सीन जो है इसको भी अभी अनुमति दी गई थी WHO के द्वारा, लेकिन जॉनसन एंड जॉनसन जो है इस वैक्सीन को आप लोग याद रखना इसकी केवल एक ही डोज काफ़ी होती है और ये किसकी है, यूएसए की वैक्सीन है। यूएसए के अंदर एक शहर है न्यूयॉर्क, काफ़ी सुना होगा आप लोगों ने इसके बारे में। न्यूयॉर्क के अंदर विश्व की पहली बच्ची ने जन्म लिया जिसके अंदर ऑलरेडी कोविड नाइन्टीन की एंटीबॉडीज थी, कोविड नाइन्टीन की एंटीबॉडीज उसके अंदर थी। चलिए बढ़ते हम लोग आगे। इंडिया की दो वैक्सीन आप लोग याद रख लेना, एक तो है कोविशील्ड जिसका निर्माण जिसका निर्माण सीरम इंस्टीट्यूट के द्वारा किया जा रहा है और इसके जो सीईओ हैं वो कौन हैं? अदार पूनावाला हैं, जो कि अभी वर्तमान में लंदन के अंदर हैं। दूसरी है कोवैक्सीन, जो कि भारत बायोटेक के द्वारा बनाई जा रही है। चलिए अगले क्वेश्चन पे हम लोग बढ़ते हैं। किस देश के द्वारा भारत के उत्तर पूर्वी राज्य में ऑक्सीजन के प्लांट स्थापित किए जाएंगे? तो आप लोग याद रखना जापान के द्वारा ये प्लांट जो है वो निर्मित किए जा रहे हैं। देखिए जापान क्वाड देशों के अंदर आता है और क्वाड देशों में ऑस्ट्रेलिया, उसके बाद में जापान, फिर यूएस और इंडिया जो हैं ये इसके अंदर आते हैं। और क्वाड देशों ने भी रिसेंटली एक युद्ध अभ्यास किया था जिसका नाम था ला पेरूज। ला पेरूज जो था वो युद्धाभ्यास किया था, जिसमें क्वाड देश तो थे ही थे और क्वाड प्लस देश में शामिल हुआ था फ्रांस। ठीक है, तो अभी ये रिसेंटली अरब सागर के अंदर ये मिलिट्री एक्सरसाइज कंडक्ट करवाई गई थी जिसमें फ्रांस भी शामिल हुआ था। और आप लोग पूछेंगे कि सर ये ला पेरूज क्या है, तो फ्रांस के ही एक अधिकारी थे, नेवल ऑफिसर थे, जो कि अरब सागर के अंदर आए थे और रास्ता भटक जाने के कारण उनकी जो मृत्यु थी वो अरब सागर में हो गई थी, इसीलिए इस युद्धाभ्यास का नाम ला पेरूज रखा गया था। तो आप लोग याद रखना कि ये जो क्वाड देश हैं, क्वाड जो कंट्रीज हैं, इनको चाइना कहता है, इनको चाइना कहता है एशियन नाटो। एशियन नाटो जो है वो कहा जाता है चाइना के द्वारा। चलिए बढ़ते हैं हम लोग आगे। भारतीय सेना में कितनी पुलिस, महिला पुलिस अधिकारियों का पहला बैच जो है वो शामिल किया जा रहा है? तो आप लोग याद रखना 83 जो महिला पुलिस ऑफिसर जो हैं वो शामिल की जाएंगी और इनकी जो ट्रेनिंग है वो बेंगलुरु के अंदर अभी कंडक्ट करवाई जा रही है। पश्चिम बंगाल की विधानसभा में अध्यक्ष के तौर पर तीसरी बार, याद रखना कि ममता बनर्जी के साथ में तीसरी बार ये क्या बने हैं, विधानसभा के अध्यक्ष बने हैं। नाम है इनका बिमन बंदोपाध्याय। देखिए अध्यक्ष की जो नियुक्ति है वो सदस्य अपने में से करते हैं, सदस्य अपने में से करते हैं, लेकिन राष्ट्रपति जो हैं, राष्ट्रपति लोकसभा के अंदर अध्यक्ष से पहले यानी कि स्पीकर से पहले एक प्रोटेम स्पीकर जो हैं, प्रोटेम स्पीकर उसको भी नॉमिनेट करते हैं ताकि वो क्या कर, कर सके, दूसरे जो सदस्य हैं उनको शपथ दिला सके। वैसे ही स्टेट जो लेजिस्लेटिव असेंबली है वहां पर भी प्रोटेम स्पीकर बनाए जाते हैं और वो उनकी नियुक्ति होती है किसके द्वारा, राज्यपाल के द्वारा, और उनको ओथ दिलाई जाती है राज्यपाल के द्वारा ही। तो आप लोग याद रखना बिमल बंदोपाध्याय इस, इसका आंसर रहेगा। तो ममता बनर्जी तीसरी बार बनी है। ममता बनर्जी भारत के अंदर रेल मंत्री बनने वाली पहली महिला भी थी, ये भी आप लोग फैक्ट याद रखना। चलिए, किस राज्य ने दूरदर्शन के जरिए वर्चुअल लर्निंग प्रोग्राम लॉन्च किया है? तो आप लोग याद रखना बिहार के द्वारा ये लॉन्च किया गया है और इसमें जो हेल्प कर रहा है वो कौन कर रहा है, यूनेस्को। तो यूनेस्को जो है ये इसके अंदर हेल्प कर रहा है। इसमें होगा क्या कि सबसे पहली बात तो है इसका उद्देश्य क्या है, क्या इसका ऑब्जेक्टिव है कि बच्चों का अप्रैल और मई का जो सिलेबस है पेंडिंग चल रहा था, इसको कंप्लीट करवाना था। इसीलिए नाइन्थ से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक के विद्यार्थियों का ये सिलेबस कंप्लीट करवाया जाएगा। इसमें दूरदर्शन पर दूरदर्शन पर एपिसोड जो हैं वो लाए जाएंगे। नाइन्थ से लेकर टेंथ क्लास तक जो है, नाइन्थ और टेंथ, उसका जो सेशन आएगा वो 10 से 11 के बीच में आएगा, जबकि इलेवेंथ और ट्वेल्थ के लिए जो आएगा वो 11 से 12 बजे के बीच में दूरदर्शन पर ये सिलेबस कंप्लीट करवाया जाएगा। तो आप लोग याद रखना, बहुत ही बेहतरीन वर्चुअल लर्निंग प्रोग्राम जो है वो बिहार सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया है। राजस्थान की हम लोग बात करें तो रिसेंटली आपको पता होगा कि चिरंजीवी योजना जो है वो राजस्थान सरकार के द्वारा शुरू की गई, जहां पर 5 लाख का बीमा निःशुल्क किया जाएगा और वो कैशलेस होगा। तो ऐसी योजना लाने वाला राजस्थान भारत का पहला राज्य बन चुका है। पंजाब की यदि हम लोग बात करें तो पंजाब और हरियाणा का जो निर्माण है वो 1966 में किया गया था। और गुजरात की यदि हम लोग बात करें तो गुजरात, गुजरात की जो पश्चिमी सीमा है वो लगती है किससे? पाकिस्तान से लगती है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। भारतीय मूल की कौन सी महिला स्कॉटलैंड, स्कॉट, स्कॉटलैंड की संसद के लिए चुने जाने वाली पहली सिख बनी है? तो पहली सिख जो बनी है वो बनी है पाम गोसेल जो हैं वो पहली सिख बनी है। इनकी उम्र जो है वो कितनी है? 53 वर्ष इनकी उम्र है। 2015 के अंदर इनको महिला बिजनेस यानी कि वुमन बिजनेस लीडर अवार्ड जो है, महिला बिजनेस लीडर अवार्ड जो है वो भी इनको मिल चुका है। और इसके साथ में ही वर्ष 2018 के अंदर public service award, public service award जो है वो भी इन्हें दिया जा चुका है। तो दोनों जो है वो आप लोग याद रखना, 2018 का और 2015 का। तो आप लोग याद रखना, स्कॉटलैंड की संसद के अंदर, पार्लियामेंट के अंदर इनको चुना गया है। देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है अगला क्वेश्चन हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, म्यूकार माइकोसिस जो है वो क्या है? तो ये जो है इसको अन्य नाम से जाना जाता है, वो है ब्लैक फंगस। अभी आप लोगों ने देखा होगा रिसेंटली एक खबर चल रही है कि लोग आंख जो है, आंख अपनी गवा रहे हैं इस बीमारी के कारण। इसमें होता क्या है कि सबसे पहले आपकी जो स्किन है, आपकी जो स्किन है वो इफेक्ट करती है और उसके साथ में ही आपके जो लंग्स यानी कि फेफड़े और मस्तिष्क जो है, मस्तिष्क जो है ये भी इसके साथ में इन्फेक्टेड रहते हैं। लेकिन इसके सिम्टम्स क्या हैं? इसके सिम्टम्स हैं कि आपको सिर दर्द रहता है, बुखार रहती है, खांसी रहती है, सांस लेने में तकलीफ आती है, खून की उल्टियाँ आपकी हो सकती है और नाक और कान के पास में, आँख के पास में दर्द जो है वो आपको महसूस हो सकता है। लेकिन ये ब्लैक फंगस जो है ये केवल इसको बोलचाल की भाषा में कहा जाता है। यदि साइंटिफिक नेम पूछा जाए तो आप लोगों को क्या बताना है? म्यूकार माइकोसिस जो है ये इसको बताना है। देखिए गुजरात, महाराष्ट्र और दिल्ली के अंदर कोविड नाइन्टीन से कुछ पेशेंट जो है वो ठीक हो चुके थे। कहाँ कहाँ पर? गुजरात के अंदर, महाराष्ट्र में और दिल्ली के अंदर कोविड से कुछ पेशेंट जो थे वो ठीक हो चुके थे। उसके बाद में अगली जो बीमारी इनको लगना शुरू हो गई वो कौन सी थी? म्यूकोरमाइकोसिस थी। चलिए बढ़ते हैं हम लोग आगे। हाल ही में किस प्रख्यात मूर्तिकार का निधन हुआ है जो उड़ीसा से वर्ष 2018 में राज्यसभा में नामित हुए थे? तो आप लोग याद रखना, रघुनाथ मोहापात्रा जो थे ये इनका नाम है और कोणार्क सूर्य मंदिर इनके पूर्वजों के द्वारा बताया, बनाया गया था। बहुत ही बेहतरीन इनके बारे में बात है। देखिए, इन्होंने 22 वर्ष की उम्र में, याद रखना, इन्होंने 22 वर्ष की उम्र में नेशनल, इन्होंने 22 वर्ष की उम्र में नेशनल अवार्ड जो था वो जीत लिया था। किसके क्षेत्र में? मूर्ति कला के क्षेत्र में इन्होंने जीत लिया था। और वर्तमान में एट प्रेजेंट के अंदर ये ललित कला अकादमी, ललित कला अकादमी जो है इसके अभी सदस्य हैं। ठीक है, पद्मश्री पद्म विभूषण भी इनको मिल चुके हैं। यदि हम लोग बात करें तो 1976 में इनको मिल चुका है पद्मश्री। फिर हम लोग बात करें 2001 के अंदर, 2001 में इनको मिला था पद्म विभूषण, नहीं पद्म भूषण इनको मिला था, जबकि पद्म विभूषण जो था वो 2013 के अंदर दिया गया था। पद्म विभूषण जो है वो 2013 के अंदर दिया गया था और काफ़ी बड़ी जो शख्सियत है ये। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। बाढ़ के लिए डिजिटल रिपोर्टिंग प्रणाली अपनाने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? तो आप लोग याद रखना हिमाचल प्रदेश जो है वो ऐसा पहला राज्य बना है जिसने जिसने ये ऑनलाइन रिपोर्टिंग प्रणाली जो है सिस्टम इसको अपनाया है, वो भी किसके लिए? बाढ़ के लिए अपनाया है। लेकिन इसमें जो हेल्प कर रहा है वो कौन कर रहा है? यूनिसेफ जो है, यूनिसेफ वो इसके अंदर हेल्प कर रहा है। तो आप लोग याद रखना बहुत ही बेहतरीन कदम जो है वो आसाम के द्वारा उठाया गया है। इससे होगा क्या कि बाढ़ आने से फसलों का नुकसान होता है, जान माल की हानि होती है, तो वो इससे नहीं होगी। आसाम के अंदर एक द्वीप है जिसे कहा जाता है माजुली द्वीप। माजुली द्वीप विश्व का सबसे बड़ा नदीय द्वीप है और रिसेंटली इसे एक जिला भी घोषित किया गया था, डिस्ट्रिक्ट जो है वो भी इसे घोषित किया गया था। वर्ल्ड हेरिटेज साइट के अंदर भी ये गिना जाता है। असम के अंदर काजीरंगा नेशनल पार्क है, मानस नेशनल पार्क है, तो ये आप लोगों को याद रखना है। रिसेंटली अभी क्या हुआ था कि आसाम के अंदर जितने भी मदरसे हैं, जितने भी मदरसे हैं उनको सामान्य स्कूलों के अंदर कन्वर्ट कर दिया गया था और साथ में छप्पन जो संस्कृत विद्यालय हैं इनको भी सामान्य विद्यालयों के अंदर कन्वर्ट कर दिया गया था। चलिए लास्ट क्वेश्चन आज का है कि हाल ही में कोवी वैन हेल्पलाइन किस राज्य सरकार के द्वारा शुरू की गई है? तो आप लोग याद रखना दिल्ली सरकार के द्वारा शुरू की गई है और वहां पर जितने भी सीनियर सिटीजन हैं, जितने भी वरिष्ठ नागरिक हैं उनको वैक्सीन लगवाने के लिए, या फिर मान लीजिए कि उनको हॉस्पिटल जाना है तो ये जो सेवा है वो उनको प्रदान की जाएगी। तो बहुत ही बेहतरीन सेवा जो है वो दिल्ली सरकार के द्वारा लॉन्च की गई है। तो एक प्रोग्राम आप लोग और याद रखना, फाइव टी प्रोग्राम जो है, फाइव टी प्लान, वो दिल्ली सरकार का है। और ऑपरेशन शील्ड जो है, ऑपरेशन शील्ड वो भी किसका था? दिल्ली सरकार का था। दिल्ली सरकार ने ही खुद का एक बोर्ड जो है, दिल्ली बोर्ड, वो घोषित किया था। जैसे सीबीएसई होता है वैसे ही दिल्ली ने क्या किया था, अपना एक बोर्ड जो था वो घोषित किया था। तो चलिए बढ़ते हम लोग आगे। बिहार की जहां तक बात है, देखिए बिहार धीरे धीरे आगे बढ़ रहा है, बहुत ही जो है काफी गति इसकी बढ़ चुकी है। इंडिया जस्टिस रिपोर्ट ये कहती है कि सर्वाधिक महिला पुलिसकर्मी यानी कि 25% जो वुमेन पुलिस ऑफिसर्स हैं वो बिहार के अंदर स्थित हैं। लक्षद्वीप जो है वो टीबी से मुक्त होने वाला पहला केंद्र शासित यूनियन टेरिटरी है जो कि टीबी से मुक्त हुआ है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। ये कल का हमारा Study Glows क्वेश्चन था कि सुप्रीम कोर्ट में किस संविधान संशोधन को चुनौती दी गई है, तो आप लोग याद रखना 102 जो है इसको चुनौती दी गई, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इस चुनौती को क्या कर दिया था, खारिज कर दिया था, ये कहकर कि कहीं भी ये बेसिक स्ट्रक्चर का उल्लंघन नहीं कर रहा है। तो आज के लिए आपका Study Glows क्वेश्चन है कि हाल ही में global electrical vehicle outlook report 2021 को किस संस्था के द्वारा जारी किया गया है, मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है। तो चलिए आज का सेशन आप लोगों को कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में बताना। देखिए जो भी आप लोग बताएंगे वो मैं इसमें सुधार करूंगा। आप लोग मुझे बताना कि सर पहले वाला पैटर्न ठीक था या फिर हम लोग एमसीक्यू वाला अब जो पैटर्न अपना रहे हैं वो ज़्यादा ठीक है। तो दोनों को कंपेयर करके मुझे बताना, क्योंकि मैं केवल और केवल आप लोगों के लिए काम करता हूं। जितना अच्छा रेस्पॉन्ड आप लोग करेंगे उतना ही बेहतर मैं आप लोगों को दे पाऊंगा। तो चलिए कल मिलते हैं हम लोग बहुत ही बेहतरीन current affairs के साथ, और मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ये ज़रूर बताना कि आपको ये लेक्चर कैसे लग रहे हैं, क्योंकि आपके फीडबैक पे ही मैं काम करूंगा। चलिए thank you.